हिमाचल प्रदेश के कई जिलों में बारिश, तूफान व ओलावृष्टि से किसानों, बागवानों की फसलों को भारी नुकसान पहुँचा है, जिसको लेकर हिमाचल उद्यान विभाग में एक बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में उद्यान विभाग के अधिकारी, हिमाचल प्रदेश किसान सभा सहित मौसम विज्ञानी व अन्य स्टेक होल्डर्स मौजूद रहे। बैठक में बारिश, तूफान, ओलावृष्टि से हुए नुकसान पर चर्चा की गई। साथ ही किसानों, बागवानों को उनकी फसलों के नुकसान का मुआवजा देने की मांग उठाई गई। किसान सभा से जुड़े वामपंथी विधायक राकेश सिंघा ने कहा कि हाल ही में हुई ओलावृष्टि और तूफान से शिमला, कुल्लू व अन्य जिलों के बागवानों की फसलों को भारी नुकसान पहुँचा है, जिसमें पलम, खुमानी व सेब के पौधों को बर्बाद किया है। उनकी सरकार से मांग है कि बागवानों को उनकी फसलों का मुआवजा दिया जाए। बीमा कंपनियाँ भी बैठक में मौजूद है, तो जिन बागवानों ने अपनी फसलों का बीमा करवाया है उनको जल्द मुआवजा दिया जाए ताकि उनको कुछ राहत मिल सके। किसान हमेशा से पीसता रहा है, जिनको कड़ी मेहनत के बावजूद उचित दाम नहीं मिल पाते हैं। ऐसे में मौसम की मार उनके लिए कहर बनकर टूटती है।
देखिए, आप जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी इलाकों में ख़ास तौर पर जो शिमला ज़िला है, कुल्लू ज़िला है, इसमें पिछले दिनों में बहुत तेज़ रफ्तार के तूफ़ान आए हैं, हवाएँ चली हैं और अलग अलग किस्म की खेती जो किसान करता है, चाहे वो सेब की करे, बादाम की करे, प्लम की करे, बहुत भारी नुकसान किया है। और आप इस बात को भी जानते हैं कि 2009 का जो weather based crop insurance scheme है, उसके तहत आम तौर पर किसान को तेज़ रफ्तार की हवाओं का कॉम्पनसेशन इंश्योरेंस कंपनी देती है। लेकिन आप इस हकीकत को भी जानते हैं कि कई वर्षों से जब से ये इंश्योरेंस स्कीम चल रही है, इक्का दुक्का को इंश्योरेंस कवर दे दिया जाता होगा, लेकिन अधिकतर किसान को मिलता नहीं है। आज हम आए हैं इस बात को यहाँ पर विभाग के सामने रखने के लिए। इंश्योरेंस कंपनी भी उपलब्ध है और मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो वो भी मौजूद होगा, हॉर्टिकल्चर विभाग के लोग भी मौजूद होंगे। हम दो टुक शब्दों में कहना चाहते हैं, जो उनके वेदर बेस्ड स्टेशंस हैं, जो इस बात को रिकॉर्ड करते हैं कि कितनी हवा चली, कितना ड्रॉट चला है, कितना टेम्परेचर ऊपर गया है, नीचे गया है, उसके मापदंड के तहत फार्मर को कॉम्पनसेशन मिलना चाहिए, बागवान को कॉम्पनसेशन मिलना चाहिए।
अगर आज इस बात पर सहमत नहीं होते हैं, वो जाएँ फील्ड में सर्वेक्षण करें और जो इनके स्टेशंस हैं जो वेदर को रिकॉर्ड करते हैं वो उसको भी देखें कि चलते हैं कि नहीं चलते हैं। लेकिन किसान का भारी नुकसान हुआ है, भारी तबाह हो गए हैं। कई जगह तो एक दाना सेब का पेड़ पर बचा नहीं है, सारा गिर गया है। प्लम का बड़े भारी मात्रा में नुकसान हुआ है। हिमाचल प्रदेश सरकार सोई है, लेकिन मेरा दायित्व बनता है, मैं चुनाव विधायक हूँ, मुझे इस बात को उठाना है। और मैं धन्यवाद करता हूँ डायरेक्टर महोदय का, आज सबको बुलाया है। इस मीटिंग के बाद नतीजा क्या निकलेगा मैं कह नहीं सकता हूँ, लेकिन इतनी बात मैं आपसे साझा कर सकता हूँ, अगर कॉम्पनसेशन नहीं देंगे तो ये लड़ाई आने वाले समय में आगे बढ़ेगी।
सर अगर हम बात करें सब्सिडी तीन साल बाद मिलेगी, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, बहुत बड़ी धांधली है। ठियोग के इलाके के अंदर तो 18 करोड़ की पेंडिंग थे 2012 से, और हमने पिछले दिनों में भी कहा कि छानबीन करे, इसलिए सब्सिडी मिलनी चाहिए। जो पिछली नहीं दी, एक मुश्त दो आप, वन टाइम सेटल करो उसको। आप किसान को दौड़ाते रहोगे, यहाँ दौड़ाओगे, वो ब्लॉक में दौड़ाओगे, ये अच्छी बात नहीं है। सब्सिडी इसलिए मिल चाहिए किसान को कि दुनिया के अंदर खेती लाभदायक नहीं है जब तक आप अनुदान नहीं देंगे। उसको सस्टेन करने के लिए देना है, लेकिन धीरे धीरे सारी सब्सिडी सरकार समाप्त कर रही है, चाहे वो आपके फंजीसाइड पर है, चाहे दूसरी स्प्रेज को लेकर है, खाद को लेकर है, वो ख़त्म की जा रही है और किसानी बहुत कठिन हो रही है किसान को किसानी करने के लिए। आप जानते हैं कि इस देश के अंदर किसान को सबसे कम प्राथमिकता दी जाती है और उसको ठगा जाता है और उसको बेवकूफ़ बनाया जाता है, लेकिन अब ज़माना बदलने वाला है। किसान जाग रहा है, लड़ने के लिए तैयार है। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सुधीर जी कि भारी नुकसान हुआ, 250 करोड़ तो अंकलन किया गया, उसे अधिक था, लेकिन एक नया पैसा नहीं दिया। ये सर्वेक्षण सिर्फ इस बात के लिए करते हैं कि किसान को भ्रमित करने के लिए, मुआवजे देने के लिए नहीं है। ये जो पिछला सेशन विधानसभा का था, मैंने कहा और रेजोल्यूशन लाया, जो प्राइवेट मेंबर्स रेजोल्यूशन है, विधेयक, मैंने कहा सरकार को कि विधेयक बनाए आप कि जो हमारा रिलीफ मैनुअल है उस रिलीफ मैनुअल को संशोधित करो। ये नहीं चलेगा कि एक बीघा का तुम तीन सौ रुपये जब नुकसान होता है किसान का वो दे करो छुटकारा पाओ, ये मान्य नहीं है। जो फसल का नुकसान है 50% उसका डैमेज आपको देना है जो उसका वो मुआवजा बनता है। लेकिन सरकार ने कहा हम बहुत कुछ कर रहे हैं, आप इसको वापस ले लीजिए, हमने उसको वापस इस शर्त पर लिया कि सरकार हस्तक्षेप कर कर किसान की मदद में आएगा। आज बड़े दुख के साथ, भारी मन के साथ मैं कह रहा हूं, the government has done nothing. उस समय से लेकर अभी तक कुछ नहीं किया। सूखा हुआ, एक नया पैसा नहीं मिला। तूफान चला, एक नया पैसा नहीं दिया। यहां तक सर्वेक्षण तक नहीं हुए हैं। तो मुझे बताएं, किसान के पास संघर्ष के अलावा क्या चारा है? और इसलिए उसको आने वाले समय के लिए संघर्ष की तैयारी करनी है, तभी सरकार और सरता-, सरकार के तंत्र की दिशा को बदला जा सकता है, किसान के पक्ष में किया जा सकता है।
सर एक सवाल और लेंगे। जिस।